हेलो बच्चों, आज के इस क्लास के अंदर हम लोग jee advance के जो PYQs हैं उसमें thermodynamics एंड thermochemistry के टॉपिक से जो मोस्ट इंपॉर्टेंट PYQs हैं उसको हम लोग डिस्कस करेंगे और हम लोग ये देखने की कोशिश करेंगे कि आखिर इन क्वेश्चंस को बनाने के लिए हमारा क्या अप्रोच होना चाहिए, क्वेश्चंस को किस तरह से अप्रोच करना है, किस फॉर्मूले को कहाँ पे अप्लाई करना है और किस तरह से बेहतरीन तरीके से हम हर क्वेश्चंस को एकदम सॉल्व कर सकते हैं। तो आइए हम लोग इस टॉपिक को शुरू करते हैं। सो, आज का हमारा जो पहला क्वेश्चन है, अगर आप चाहते हैं कि आपको क्लास रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन है और जो भी इन्फॉर्मेशन जो आपके लिए यूजफुल है अगर वो आप तक पहुंचे तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करें। सो, आज का ये जो पहला क्वेश्चन है इस टॉपिक का, इसमें कुछ इस तरह से दिया हुआ है कि एक रिएक्शन है जो कि ए टू पी यहाँ पर हो रहा है और इसके अंदर दो ग्राफ दिया हुआ है। एक तो दिया हुआ है कि ए का जो कंसंट्रेशन है वो किस तरह से वैरी कर रहा है और उसके अंदर दो टेम्परेचर यहाँ पे गिवन है T1 और T2, और उसके अंदर यहाँ पर एक दूसरा प्लॉट है जो कि P का कंसंट्रेशन, मतलब वो प्रोडक्ट का कंसंट्रेशन यहाँ पर दो टेम्परेचर के अंदर दिया हुआ है जो कि T1 और T2 है। तो क्वेश्चन कुछ इस तरह से बोलता है कि अगर T1 ग्रेटर T2 जो है ग्रेटर देन है यहाँ पर T1 के, तो बोलता है कि इनमें से कौन सा जो स्टेटमेंट है वो सही है। इसके अंदर कुछ अजम्पशंस करने को बोला है। बोलता है कि डेल्टा एच नॉट का जो वैल्यू है और जो डेल्टा एस नॉट का जो वैल्यू है वो दोनों टेम्परेचर इंडिपेंडेंट है। सो, यहाँ पर कुछ और भी डाटा दिया हुआ है, जैसे एक तो डाटा ये हो गया कि यहाँ पर ये ग्राफ दिया हुआ है, दो ग्राफ हमारे पास है, एक रिएक्टेंट का टेम्परेचर के साथ और एक प्रोडक्ट का टेम्परेचर के साथ। उसके बाद हमारे पास ये डाटा है कि डेल्टा एच नॉट और डेल्टा एस नॉट जो है वो टेम्परेचर इंडिपेंडेंट है। इसी के साथ साथ हमारे पास कुछ ये वैल्यू दिया जाता है कि एल एन के का जो वैल्यू है वो दो टेम्परेचर पे है, T1 और एल एन के का वैल्यू T2 पर। इसका जो रेशियो है वो बोलता है कि यहाँ पर T2 और T2 बाई T1 से यहाँ पर ये रेशियो आपका ज्यादा है, मतलब ग्रेटर देन है। तो बोलता है यहाँ पर कि जो स्टैंडर्ड सिंबल्स होते हैं कि जो H है, S है, ये सब जो सिंबल्स है यहाँ मेंशन किया हुआ है। तो इसके अंदर चार ऑप्शन है और ये मोर देन वन चॉइस है, मतलब इसके अंदर एक से ज्यादा ऑप्शंस भी करेक्ट होंगे। तो आइए देखते हैं कि इसके अंदर हमको सॉल्व कैसे करना है। सबसे पहले तो यहाँ पर यह देखना पड़ेगा कि इस ग्राफ में जो भी चीज दिया हुआ है, जैसे मान लीजिए ये जो दिया हुआ है, तो इसको हमको सॉल्व कैसे करना है। इसको सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि हमें यूज क्या करना है। तो देखिए, जैसे कि हम लोग जानते हैं कि मान लीजिए कोई रिएक्शन अगर ए टू पी है और हम लोग यहाँ पर पढ़े ली शैटलियर प्रिंसिपल, तो इसके अंदर हम लोग ये जानते हैं कि अगर कोई रिएक्शन अगर टेम्परेचर बढ़ाने से अगर उसका यील्ड कम हो रहा है तो इसका मतलब कि वो रिएक्शन एक्सोथर्मिक होता है। कहने का मतलब ये होता है कि अगर टेम्परेचर बढ़ाया जाए और रिएक्शन अगर बैकवर्ड मूव कर रहा है, इसका मतलब ये हो जाता है कि रिएक्शन जो है वो एक्सोथर्मिक है।
सो, जो कि हम लोग ग्राफ से यहाँ पर देख सकते हैं। देखिए ये जो ग्राफ यहाँ पर दिया हुआ है इसके अंदर ऐसा बताया जा रहा है कि जो P का कंसंट्रेशन है यहाँ पर जो है आपका ये T1 value है और ये वैल्यू जो है वो T2 है। सो हम देख सकते हैं कि जो कंसंट्रेशन P का है वो टेम्परेचर बढ़ाने पे वैल्यू घट रहा है। इसका मतलब ये हो जाता है कि यहाँ पर जो ये रिएक्शन है वो बेसिकली एक्सोथर्मिक रिएक्शन है। सो, पहला चीज तो हमको ये पता चला कि रिएक्शन एक्सोथर्मिक है। सो डेल्टा एच नॉट का वैल्यू जो है वो यहाँ पर लेस देन जीरो है। अब इसके बाद जब हम लोग नेक्स्ट स्टेप पे आएंगे तो देखिए हमको ये पता होता है कि डेल्टा जी नॉट जो होता है वो हम लोग इस तरह से लिखते हैं minus R T L N K, और एक जगह पे हम लोग ऐसा लिखते हैं कि डेल्टा एच नॉट जो है हम लोग ऐसा लिखते हैं डेल्टा जी जो होता है delta G naught, delta G naught is equal to यहां पर लिखते हैं delta H naught minus T delta S naught. हम लोग इस तरह का दो फॉर्मूला यहां पे जानते हैं। अब इन्हीं दो फॉर्मूला को हम लोग अप्लाई करेंगे और इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो आइए देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है। तो सबसे पहला चीज तो यही दिया हुआ है कि यहाँ पर डेल्टा एच का वैल्यू लेस देन जीरो है, जो कि मैंने आपको बताया कि चूंकि टेम्परेचर बढ़ाने से यील्ड कम हो रहा है, इसका मतलब कि रिएक्शन एक्सोथर्मिक है। अब इस ग्राफ के अंदर देखिए हम लोग ये फॉर्मूला लगाना चाहते हैं कि डेल्टा जी नॉट बराबर minus R T L N K, तो के का वैल्यू हमें चाहिए होगा। अब के का मतलब क्या होता है, अगर हम के इक्विलिब्रियम की बात करें तो हम लोग ये जानते हैं के इक्विलिब्रियम मतलब क्या, कि प्रोडक्ट का कंसंट्रेशन इक्विलिब्रियम पे कितना है और रिएक्टेंट का कंसंट्रेशन इक्विलिब्रियम पे कितना है। और अगर हम ग्राफ को देखें ध्यान से तो ग्राफ के अंदर ये चीज यहाँ मेंशन किया हुआ है कि जो प्रोडक्ट है इक्विलिब्रियम पे पांच से इसकी वैल्यू कम है और यहाँ रिएक्टेंट का पांच से वैल्यू कम है और यहाँ जो प्रोडक्ट है उसका वैल्यू पांच से ज्यादा है। तो इसका मतलब क्या हो जाता है कि अगर हम यहाँ पर K का वैल्यू निकाले तो यही मेंशन किया हुआ है कि K में यहाँ पर जो वैल्यू आएगा P का वैल्यू पांच से ज्यादा है, A का वैल्यू पांच से कम है। सो देखा जाए तो K इक्विलिब्रियम का वैल्यू एक से बड़ा हो जाता है। अब हम लोग ये फॉर्मूला लगा देंगे यहाँ पर, और चूंकि K का वैल्यू यहाँ पर एक से बड़ा है तो डेल्टा जी नॉट का जो वैल्यू है, चूंकि ये minus R T L N K होता है तो K का वैल्यू एक से बड़ा है, इसका मतलब कि डेल्टा जी नॉट जो हो गया यहाँ पर निगेटिव हो गया। सो हमें ये पता चला कि डेल्टा एच नॉट जो है वो निगेटिव है और डेल्टा जी नॉट जो है वो भी निगेटिव है। अब क्वेश्चन के हम अंदर हमें ये पता करना है कि डेल्टा एस नॉट का वैल्यू क्या है। इसके लिए क्या करेंगे, ये डाटा भी हमारे पास गिवन है एल एन के टी वन बटा में L N K T two greater than T two by T one. इसको थोड़ा रीअरेंज करेंगे तो ये टी वन का वैल्यू इधर चला जाएगा और ये वाला वैल्यू इधर चला जाएगा। सो हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं। अब इसके बाद इसमें करना क्या है, देखिए आर टी यहाँ पर लिखे, अगर ये जो वैल्यू है आपका आर टी वन L N K one, यहाँ पर है आपका के वन, और यहाँ पर अगर वैल्यू देखा जाए तो ये है greater than R T two L N K two. इसको अगर हम थोड़ा सा सॉल्व करें, अगर हम इसको माइनस लगा ले, so minus R T one L N K one is less than minus R T two L N K two, हम लोग ऐसा लिख सकते हैं। सो, यहां से अगर देखें तो ये जो वैल्यू है वो बेसिकली क्या है, वो delta G naught at T one है, और ये जो वैल्यू है वो delta G naught at T two है। और इस चीज को अगर हम आगे चल के सॉल्व करें तो हमें कुछ ऐसा मिलेगा। देखिए delta H naught minus T one delta S naught delta S naught is less than, यहां पे लिखा हुआ है delta H A H naught minus T two delta S naught. So basically यहां से क्वेश्चन ये बोलता है आपके पास कि जो डेल्टा एच नॉट का जो वैल्यू है वो टेम्परेचर इंडिपेंडेंट है। सो, इसी को अगर हम लोग सॉल्व कर कर देखेंगे, देखिए तो ऑप्शन के हिसाब से हमारे पास क्या आना चाहिए। सो, ऑप्शन के हिसाब से अगर आप देखेंगे इसको तो यहां पर देखिए R T one L N K one is less than इस तरह से दिया हुआ है। अब इसके अंदर माइनस लगाएंगे अगर तो वैल्यू कुछ इस तरह से सॉल्व होके डेल्टा एस नॉट का वैल्यू जो है वो लेस देन जीरो आ जाएगा। सो इसी तरह से हम इस क्वेश्चन को अप्रोच करेंगे। सो यहाँ पर अगर देखा जाए इसको सॉल्व करेंगे, चूंकि यहाँ पर डेल्टा एच नॉट का वैल्यू जो है वो आपका टेम्परेचर इंडिपेंडेंट है, डेल्टा एस नॉट का वैल्यू भी टेम्परेचर इंडिपेंडेंट है। सो इस तरह से कैलकुलेशन थोड़ा इनइक्वालिटी है, अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमें डेल्टा एस नॉट का वैल्यू वहां से निकल के आएगा, जो कि आप देख सकते हैं कि डेल्टा एस नॉट का जो वैल्यू है वो इस तरह से आपका आएगा। सो इसके अनुसार हमारा जो ऑप्शन बनता है वो ऑप्शन कुछ इस तरह से हमारा ए और सी बन जाता है। तो हमारे पास इस क्वेश्चन को इस तरह से अप्रोच करना है। सो इस क्वेश्चन को अगर समराइज करें तो पहला चीज ये है कि आपको पता होना चाहिए कि ग्राफ को किस तरह से हम विजुअलाइज करते हैं, टेम्परेचर बढ़ाने पे क्या इफेक्ट आता है। सेकंड चीज ये है कि हमको डेल्टा जी नॉट का वैल्यू पता होना चाहिए और उसका रिलेशन डेल्टा एच नॉट और डेल्टा एस नॉट के साथ किस तरह से होता है ये पता होना चाहिए। तो इसी के साथ मैं आ, मुझे लगता है कि आपको ये जो क्वेश्चन है वो अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। सो अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ मूव करते हैं।
सो, ये जो क्वेश्चन है एक बहुत ही बेसिक थर्मोडायनेमिक ग्राफ के ऊपर यहाँ पर क्वेश्चन दिया हुआ है कि आपको कुछ ग्राफ यहाँ पे मेंशन किया हुआ है और इसके अंदर कुछ ऑप्शंस दिया हुआ है, उसके अनुसार आपको कैलकुलेशन करना है। सो, सबसे पहले देखते हैं कि इस क्वेश्चन के अंदर क्या है। देखिए ये जो ग्राफ है इसके अंदर यहाँ पर वाई एक्सिस पे वॉल्यूम दिया हुआ है और जो एक्स एक्सिस है वहां पर टेम्परेचर दिया हुआ है और इस ग्राफ के अंदर ये जो लाइन है ये आपका ओरिजिन से पास कर रहा है। तो अगर हम देखें यहाँ पर तो जो वॉल्यूम है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टेम्परेचर है। अगर हम पीवी बराबर एनआरटी से सॉल्व करें तो हम लोग देख सकते हैं कि पीवी बराबर एनआरटी में अगर वॉल्यूम को टेम्परेचर के प्रोपोर्शनल करना है तो इसका मतलब है कि प्रेशर जो है वो आपका कांस्टेंट होना चाहिए। तो इसका मतलब क्या हुआ, देखिए यहां पर अगर हम इस ग्राफ को अगर देखें अगर ध्यान से तो हमें यह पता चलेगा कि जो ए से सी वाला जो पार्ट है वो आपका चूंकि वॉल्यूम कांस्टेंट है तो ये आपका आइसोकोरिक पाथ हो गया। अगर हम यहां से ये वाला ग्राफ देखें जो यहां बी है और यहां पर ए है, अगर हम इसको देखेंगे तो चूंकि टेम्परेचर कांस्टेंट है तो ये हमारा आइसोथर्मल ग्राफ हो गया। और यहां पे चूंकि वॉल्यूम टेम्परेचर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है तो हम लोग इसको बोल सकते हैं कि ये हमारा जो आइसोबारिक ग्राफ हो गया। अब कुछ करना नहीं है, अगर हम लोग ग्राफ को आइडेंटिफाई कर चुके हैं तो हर ग्राफ के रिलेटेड हमारे पास फॉर्मूला है, उस फॉर्मूला को यूज करेंगे और हमें बहुत आसानी से हम अपने ऑप्शंस तक पहुंच सकते हैं। तो देखते हैं कि आखिर यहां पर किस तरह का मतलब यहां पे कॉन्सेप्ट आपको लगाना है। चलिए इसको हम लोग थोड़ा क्लियर करते हैं कि ग्राफ की विजिबिलिटी हमारे साथ बनी रहे। अब देखिए जैसे हम लोग कैलकुलेशन हर ग्राफ को एकदम अलग अलग तरीके से करते हैं। देखिए जैसे मान लीजिए यहां पर अगर हम ए बी पार्ट को डिस्कस करें तो जो ए बी का जो पार्ट है, जैसा कि हमने बताया कि जो ए बी का पार्ट है वो आइसोथर्मल है, और आइसोथर्मल के अंदर जब हम लोग कैलकुलेशन करते हैं तो वर्क निकालने का तरीका क्या है, वर्क निकालने का तरीका है minus N R T L N V two by V one. तो उस चीज को हम लोग यहां पर अप्लाई कर देंगे और हमें ये पता है कि आइसोथर्मल जैसे हम लोग डेल्टा यू लिखते हैं आइडियल गैस के लिए, तो डेल्टा यू जो आइडियल गैस का होता है वो आपका N C V M delta T होता है, और चूंकि रिएक्शन जो है प्रोसेस जो है वो आपका आइसोथर्मल है तो ये जो टेम्परेचर हो गया डेल्टा टी वो जीरो हो गया, इसका मतलब कि डेल्टा यू की वैल्यू जो है वो भी जीरो हो गई। तो यहां से हम लोग को ये पता चला कि डेल्टा यू जीरो हो गया। डेल्टा एच को हम लोग लिखते हैं delta H is equal to N C P M delta T. So हम लोग यहाँ पर डेल्टा टी इसका भी यहाँ पर जीरो है, इसलिए डेल्टा एच की वैल्यू भी यहाँ पर जीरो हो गई। सो हम लोग को ये पता चल गया कि यहाँ पे वर्क हम लोग इस तरह से निकालते हैं, delta H zero delta U zero. अब हम लोग फर्स्ट लॉ लगाते हैं, अगर हम थर्मोडायनेमिक का फर्स्ट लॉ लगाए अगर, तो delta U is equal to हम लोग लिखते हैं क्यू प्लस डब्ल्यू। क्योंकि यहाँ पर ये जीरो है तो क्यू बराबर हम लोग माइनस डब्ल्यू यहाँ पर लिख सकते हैं। सो उसी तरह से हम लोग अगर यहाँ पर अगर वैल्यू निकाले तो Q का वैल्यू चूंकि यहाँ माइनस है तो यहाँ पे प्लस आ जाएगा। तो ये चार वैल्यू हम लोग को AB के रेस्पेक्ट में यहाँ पे पता चला। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये सब समझ में आ रहा है। आइए हम लोग अभी नेक्स्ट पार्ट को देखते हैं। अब हम लोग एसी वाले पार्ट को देखते हैं। सो एसी का जो पार्ट है वो हमारा आइसोकोरिक पाथ है। आइसोकोरिक का मतलब क्या हो गया कि वॉल्यूम वहां फिक्स है। अगर वॉल्यूम फिक्स है इसका मतलब क्या कि उस प्रोसेस के दौरान जो आपका वर्क है वो जीरो हो गया। इसके बाद जब हम लोग हीट निकालेंगे तो हीट के अंदर अभी डेल्टा यू पहले निकाल लेते हैं। तो डेल्टा यू हम लोग कैसे निकालेंगे, तो N C V delta T. अब चूंकि उस प्रोसेस के अंदर जो एसी प्रोसेस है, देखिए ए टू सी जाना है तो इसका मतलब कि यहाँ टेम्परेचर T2 है, यहाँ टेम्परेचर T1 है। अगर हम प्रेशर की बात करें तो ये P2 से P1 हम लोग प्रेशर के तरफ जा रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर टेम्परेचर T2 माइनस T1 कर दिए तो ये हमारा डेल्टा U का वैल्यू आ गया। उसी तरह से डेल्टा अगर हम H निकाले तो NCP डेल्टा T कर लेंगे, T2 माइनस T1। और चूंकि यहाँ वर्क जीरो है तो इस बार क्या कर सकते हैं, तो Q का जो वैल्यू है वो डेल्टा U के यहाँ पे बराबर हो गया। तो यहाँ से हमारा Q का वैल्यू जो है वो डेल्टा U डेल्टा H, मतलब यहाँ पर ये जो Q है वो डेल्टा U के यहाँ पे इक्वल हो गया। तो इस तरह से हमको AC पार्ट के बारे में पता चला। अब अगर हम लोग BC वाले पार्ट की बात करें, जो BC पार्ट है, BC पार्ट हमने बताया कि आपको आइसोबारिक समझना है तो प्रेशर यहाँ पे कांस्टेंट रहेगा। सो, अगर हम लोग यहाँ पर आइसो अगर बारिक प्रोसेस है तो वर्क हम लोग कैसे लिखते हैं, तो माइनस पी डेल्टा वी लिखते हैं। सो, यहाँ पर हम लोग लिखेंगे minus P two V one minus V two. तो इसको हम लोग इस तरह से लिख सकते हैं, माइनस यहाँ से हटाकर V two minus V one हो गया। Q का वैल्यू अगर हम यहाँ से देखें तो देखिए सिंपल सी बात है, पहले हम लोग डेल्टा U यहाँ से निकाल लेंगे तो यहाँ से आ गया N C V T two minus T one. Delta H का वैल्यू भी सेम फॉर्मूला, एकदम सेम फॉर्मूला आपको हर बार लगा लेना है, तो ये फॉर्मूला आप यहाँ पर अप्लाई कर दिए। इसके बाद अगर हम देखें तो Q का वैल्यू निकालना। अब देखिए चूंकि हमें यह पता होता है कि Q at constant P is called delta H and Q at constant V is equal to delta U। तो इसका मतलब क्या है कि चूंकि प्रोसेस ये आइसोबारिक है, इसका मतलब ये हो जाता है कि जो Q है वो आपका डेल्टा H के बराबर हो जाएगा। सो ये वाला वैल्यू और ये वाला वैल्यू आपस में बराबर है। अब आप बहुत आराम से तीनों, मतलब आपको हर ग्राफ के बारे में हर चीज पता है। आपको चार क्वांटिटी जो W है, जो Q है, जो डेल्टा U है और जो डेल्टा H है, वो चारों वैल्यू आपको बहुत क्लियरली यहाँ पे मिल गया है। अब आपको कुछ नहीं करना, चारों वैल्यूज को आपस में यहाँ पर आपको मिक्स करके देख लेना है कि कौन सा ऑप्शन जो है बहुत सही बैठता है। तो इसी के अनुसार अगर आप मैच करेंगे तो आपको पता चलेगा कि जो ऑप्शन वन है, जो ए है वो इनकरेक्ट है, जो ऑप्शन बी है वो करेक्ट होता है, और उसी तरह से आपका जो ऑप्शन सी है वो आपका करेक्ट हो जाता है। सो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको इस, देखिए इस क्वेश्चन के अंदर आपको समझना क्या था।
तो अगर आप इस क्वेश्चन को समझना चाहते हैं तो आपको बहुत बेसिक चीजें पता होने, पता होना चाहिए कि आपके पास मतलब कोई अगर आइसोबारिक ग्राफ है तो उसमें हम लोग वैल्यूज कैसे निकालते हैं, आइसोथर्मल ग्राफ है तो कैसे निकालते हैं, और अगर आपके पास आइसोकोरिक ग्राफ है तो उसमें हम लोग वैल्यूज किस तरह से कैलकुलेट करते हैं। और ये मतलब कंसेप्चुअली बहुत स्ट्रॉन्ग क्वेश्चन नहीं है। अगर मैं इसको अगर रेट करूं तो ये इजी टू मीडियम के अंदर ही मतलब ये क्वेश्चन लाई करेगा। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज समझ में आ गया होगा कि ये क्वेश्चन किस तरह से सॉल्व करना है। सो, अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ मूव करते हैं। देखिए ये जो है ना, ये thermochemistry का एक बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है। इसका मतलब इसके अंदर आपको सिर्फ ये पूछता है कि स्टैंडर्ड जो इंथैल्पी होता है, इंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन हम किसको बोलते हैं, मतलब इसका बेसिक डेफिनेशन बेस्ड ये क्वेश्चन है। तो अगर आप समझते हैं, देखिए स्टैंडर्ड इंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन के अंदर आपको दो तीन चीजें पता होनी चाहिए। पहली चीज तो ये है कि आपको ये पता होना चाहिए कि जब भी हम फॉर्मेशन का बात करते हैं तो फॉर्मेशन के अंदर हम हमेशा वन मोल को ही बनाने की कोशिश करते हैं। तो फॉर्मेशन डिफाइन ही होता है वन मोल के लिए। तो हमें ये देखना है कि किस रिएक्शन में वन मोल यहाँ पे फॉर्म हो रहा है। तो सबसे पहले तो ये दो मोल है तो इसको तो हम लोग हटा देंगे। उसके बाद अगर देखें तो यहाँ पर एक मोल है, यहाँ पर एक मोल है और यहाँ पर एक मोल है। तो हम लोग फिर सेकेंड पॉइंट पे चलते हैं कि जो स्टैंडर्ड इंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन है, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम लोग उसके अंदर जो रिएक्टेंट्स होता है उसको हम एलिमेंटल स्टेट में लेते हैं और वो उसके थर्मोडायनेमिक रेफरेंस स्टेट से आना चाहिए। सो थर्मोडायनेमिक रेफरेंस स्टेट का मतलब क्या कि अगर कार्बन है तो कार्बन अपने ग्रेफाइट के फॉर्म से आना चाहिए जो कि सॉलिड फॉर्म होता है। तो अगर आप यहां पर देखेंगे तो इसके अंदर जो सी टू एच सिक्स दिया हुआ है, अगर आप इसको ध्यान से देखें तो कार्बन जो है वो यहाँ पर गैस फॉर्म में दिया हुआ है जो कि गलत है। अगर इसको अगर इंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन होना है तो ये कार्बन यहाँ पे ग्रेफाइट फॉर्म में होना चाहिए। जो कार्बन है वो यहाँ पर ग्रेफाइट फॉर्म में होना चाहिए। सो, इसका मतलब कि ये वाला चीज भी यहाँ पे रॉन्ग हो जाता है। अगर हम इसके अंदर आएंगे तो देखिए ऑक्सीजन जो होता है वो उसका रेफरेंस स्टेट होता है, oxygen O2 gas reference state है और एक मोल बन रहा है तो ये हमारा पूरी तरह से सही है। उसी तरह से सल्फर की बात करें अगर, तो सल्फर का जो रोम्बिक सल्फर होता है वो हमारा स्टैंडर्ड स्टेट होता है, उसका रेफरेंस स्टेट होता है, तो जो कि एसिड के फॉर्म में पाया जाता है, सॉलिड फॉर्म में, तो ये भी हमारा एक करेक्ट ऑप्शन होता है। तो इस क्वेश्चन के लिए अगर देखा जाए तो जो पहला ऑप्शन है उसके अंदर दो मोल बन रहा था इसलिए गलत है, और जो ये वाला जो ऑप्शन है थर्ड नंबर जो ऑप्शन है उसके अंदर कार्बन जो है वो गैस फॉर्म में दिया है इसलिए वो ऑप्शन भी गलत हो जाता है। सो हमारे पास जो सही आंसर है वो टू और फोर आता है। सो ये बहुत ही बेसिक क्वेश्चन था, मुझे लगता है कि आपको समझने में बिल्कुल दिक्कत नहीं होगी, इसलिए अगर समझ में आ गया तो हम लोग अब नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ मूव करते हैं।
देखिए ये जो क्वेश्चन है वही आंसर आप देख सकते हैं, बहुत ही सिंपली यहाँ पर आंसर को यहाँ पे एक्सप्लेन किया हुआ है। अब ये जो क्वेश्चन है वो केमिकल इक्विलिब्रियम का बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है और थर्मोडाइन मतलब केमिकल इक्विलिब्रियम के कंसेप्ट को यूज करते हुए हमें थर्मोडायनेमिक का जो फॉर्मूला है डेल्टा जी का वो हमें अप्लाई करना है। तो इसको हम लोग किस तरह से करते हैं, पहले तो इसके अंदर आपको ग्राफ समझना है कि आखिर ये जो ग्राफ दिया हुआ है वो ग्राफ का क्या मीनिंग है, पहले हम लोग वो समझते हैं, फिर कैलकुलेशन बहुत ही इजी है। इसके अंदर फॉर्मूला कुछ लगाना नहीं है, अगर आप देखेंगे तो फॉर्मूला के अंदर सिर्फ आपको ये फॉर्मूला लगाना है, डेल्टा जी नॉट का फॉर्मूला, जो कि बहुत ही सिंपल फॉर्मूला है, हमें पता होता है delta G naught is equal to minus R T L N K. ये बहुत ही बेसिक फॉर्मूला है, अगर आप thermodynamics पढ़े होंगे तो बहुत आराम से आपको ये फॉर्मूला याद होगा। तो अब दिक्कत इसमें क्या है, इस क्वेश्चन का जो सबसे कंसेप्चुअल पार्ट है वो ये है कि इसका जो ग्राफ है उस ग्राफ को हम किस तरह से समझेंगे। देखिए इस ग्राफ को पहले समझते हैं। देखिए इसके अंदर क्या दिया हुआ है कि जो बी का जो प्रेशर है वो किस तरह से वैरी कर रहा है। तो जो बी का जो प्रेशर है वो ऐसा बोलता है, देखिए यहां पर ये चीज ऐसे कांस्टेंट है, इसका मतलब कि वो एक इक्विलिब्रियम प्रोसेस है। अब यहां पे कोई चेंज लाया गया, चेंज मतलब आपने पढ़ा है ली शैटलियर प्रिंसिपल, इसके अंदर हम लोग कोई ना कोई एक्सटर्नल स्ट्रेस प्रोड्यूस करते। तो बोलता है कि टेम्परेचर T1 था और उसके अंदर टेम्परेचर को बढ़ा के हम लोग T2 कर दिए, तो सिंपल सा बात है। सो अगर ये T1 से T2 चला गया, इसका मतलब क्या है कि उसके अंदर कुछ सडन चेंजेस आएंगे और इक्विलिब्रियम फिर से रीशफल करके एक नए इक्विलिब्रियम तक पहुंचेगा। तो वही बोलता है कि यहां पर जो इक्विलिब्रियम था वहां पर जो बी का पार्शियल प्रेशर है वो आपका 10 है, और यहां पर जो नया इक्विलिब्रियम फिर से अटेन हुआ उसका यहां पे पार्शियल प्रेशर 100 है। सो इसका मतलब क्या हुआ कि हमें यह पता चल गया कि P का जो प्रेशर है वो T2 पे और वो इक्विलिब्रियम के टाइम का है वो 100 है, और P का जो मतलब जो प्रेशर है आपका B का प्रेशर T1 पे वो आपका 10 है। इतना हम लोगों को पता चल गया। सो, अभी हम लोग आगे देखते हैं कि इसको हम लोग किस तरह से इस्तेमाल करेंगे। इस क्वेश्चन में जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट एक और मेंशन किया हुआ है कि जो ए का प्रेशर है वो पूरे प्रोसेस के दौरान वन पे मेंटेन किया हुआ है। सो, अब हम लोग देखें अगर यहाँ पर तो देखिए सिंपल सा कैलकुलेशन हो गया। अगर हम केपी का वैल्यू निकाले तो केपी हम लोग कैसे लिखते हैं, पार्शियल प्रेशर ऑफ प्रोडक्ट बटा में पार्शियल प्रेशर ऑफ रिएक्टेंट। तो यहां पर आप देख सकते हैं कि 1000 केल्विन पे जो बी का प्रेशर है वो कितना है, 10 है, और ए का प्रेशर तो 1 मेंटेन है। सो ये वैल्यू हो गई कितनी, 10। अब हम लोग यहाँ पर आते हैं 2000 केल्विन पे, तो इसका 100 वैल्यू है जो कि ग्राफ से मैंने बताया आपको, और यहाँ पर आपका 1 है। सो ये वैल्यू आ गई कितनी, 100। अब हमको कुछ करना नहीं है, यहाँ पे हम लोग को रिलेट करना है डेल्टा जी नॉट को T1 और T2 पे, जिसका फॉर्मूला बहुत ही क्लियरली यहाँ पर देख सकते हैं, minus R T one L N K P, K P कौन सा, 1000 केल्विन वाला। यहां पर देख सकते हैं माइनस आर टी टू कौन सा, L N K P, K P कौन सा, 2000 वाला। दोनों को डिवाइड करेंगे, बहुत सिंपली यहां से आप कैलकुलेशन कर सकते हैं, बहुत सिंपल कैलकुलेशन है, कुछ नहीं। यहां पर आप देखेंगे तो सॉल्व करके देख सकते हैं, टी वन।
बटा में T two L N hundred. यहाँ पर देखिए एल एन टेन है, ये जो वैल्यू है आपका टेन है, तो यहाँ पर आपका आ गया एल एन टेन और ये आ गया एल एन हंड्रेड। अब एल एन से लॉग में जाना बहुत आसान है, आपको पता है कि एल एन एक्स का वैल्यू जो है two point three zero three log x होता है। तो आप इसी को आप कन्वर्ट करेंगे तो देखिए यहाँ पे कुछ इस तरह से, ये जो टी वन है वो थाउजेंड है, टी टू आपका टू थाउजेंड दिया हुआ है, ये जो वैल्यू है आपका क्या हो गया two point three zero three log में लाने के लिए है, और लॉग टेन आपको पता है वन हो जाता है, और लॉग हंड्रेड जो है वो आपका टू हो जाएगा। तो इस तरह से कैलकुलेट करेंगे तो बहुत आराम से इस क्वेश्चन को हम बना सकते हैं। तो इस क्वेश्चन में अगर हम देखें तो आखिर हमको पता क्या होना चाहिए। सबसे सिंपल सा बात यह था कि इस पूरे क्वेश्चन का जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज था वो था इसका ग्राफ। इस ग्राफ को आप किस तरह से इंटरप्रेट करते हैं। तो ग्राफ के अंदर जो वैल्यू दिया हुआ है उसको आपको यूज करना है और उसके बाद आपको एक बेसिक फॉर्मूला अप्लाई करके एक सिंपल सा कैलकुलेशन यहाँ पे करना है। सो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये क्वेश्चन भी बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए अभी हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ चलते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर अगर आप मूव करेंगे तो आपको ये पता चलेगा कि इसके अंदर बोलता क्या है कि जो टिन है आपका वो ऑब्टेन किया जा रहा है कैसीट्राइट के साथ, मतलब उसका जब हम रिडक्शन करते हैं कोक के साथ कैसीट्राइट को, कैसीट्राइट आपको पता है कि टिन का एक और होता है, उसको कोक के साथ हम रिड्यूस करते हैं तो हमें टिन का फॉर्मेशन होता है। तो क्वेश्चन में हमें यही पूछता है कि मिनिमम टेम्परेचर बताइए जहां पर ये रिडक्शन पॉसिबल हो पाएगा। आपको पता है कि बहुत बेसिक सी चीज है, कोई भी रिएक्शन कराने के लिए हमें पता है कि डेल्टा जी नॉट का वैल्यू जो है वो निगेटिव होना चाहिए। जी का देखिए हम लोग बोलते तो हैं जनरली क्या कि डेल्टा जी का value less than zero, but अगर रिएक्शन स्टैंडर्ड स्टेट में हो रहा है तो फिर हम सारी बातें डेल्टा जी नॉट के लिए कर लेते हैं। सो डेल्टा जी नॉट के वैल्यू को लेस देन जीरो करेंगे और वहां से जो वैल्यू है आप क्या लिख सकते हैं, delta H naught minus T delta S naught, और इसको लेस देन जीरो करेंगे और वहां से हम टेम्परेचर निकालने की कोशिश करेंगे। सो इसके लिए हमें डेल्टा एच नॉट पता होना चाहिए और हमें डेल्टा एस नॉट पता होना चाहिए। सो, अभी हम लोग इसके कैलकुलेशन को करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले यहां पर आपको देखना है कि रिएक्शन हो क्या रहा है। देखिए ये आपका कैसीट्राइट है, कोक के साथ आप रिड्यूस कर रहे हैं तो आपको टिन मिल रहा है और CO2 गैस यहां पे रिलीज हो रहा है। अब आपको पता है कि किसी रिएक्शन का जब हम डेल्टा एच निकालते हैं तो हम क्या करते हैं, फॉर्मेशन में जो प्रोडक्ट का जितना भी इंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन है उन सबको ऐड करते हैं, रिएक्टेंट में जितना भी इंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन है उसको ऐड करते हैं और दोनों का वहां पर हम लोग आ, मतलब डिफरेंस ले लेते हैं। उसी तरह से जब हम लोग स्टैंडर्ड यहां पर मोलर एंट्रोपी का कैलकुलेशन करते हैं तो हम लोग जब यहां पर डेल्टा एस नॉट रिएक्शन की बात करेंगे तो हम लोग सेम प्रिंसिपल अप्लाई करते हैं कि प्रोडक्ट में जितना मोलर एंट्रोपी है उसको ऐड करेंगे और रिएक्टेंट वाले से उसको माइनस करेंगे। सो यहाँ पर हम लोग इस तरह से देखिए कैलकुलेशन बहुत ही सिंपल है। सबसे पहले यहाँ पर डेल्टा एस नॉट रिएक्शन लेना है, तो इसके लिए क्या करेंगे, इसका हम लोग एंट्रोपी लेंगे, इसका एंट्रोपी लेंगे, दोनों को ऐड कर देंगे और साथ ही साथ इन दोनों को हम लोग माइनस कर देंगे। तो ये वैल्यू आपको क्वेश्चन में दिया हुआ है, वैल्यू निकालने से 200 जूल यहाँ पर आता है। उसी तरह से जब हम लोग डेल्टा एच रिएक्शन की बात करेंगे तो डेल्टा एच रिएक्शन में क्या करना है, तो आपको वही सेम प्रिंसिपल कि यहाँ पर आपको क्या करना है, देखिए प्रोडक्ट का यहाँ पर डेल्टा एच एफ मतलब फॉर्मेशन लेना है, तो आप यहाँ पर इसका लेंगे प्लस में सी ओ टू का लेंगे, माइनस करेंगे एस एन ओ टू का, माइनस करेंगे कोक का। बट हमको ये पता होता है कि जो एलिमेंटल स्टेट में जो वैल्यू होता है उसका स्टैंडर्ड इंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन को हम जीरो लेते हैं, ये हम लोग बाई कन्वेंशन माना हुआ है। सो हम लोग यहाँ पर जीरो यहाँ पर लेते हैं। फिर उसके बाद हम कोक जो कार्बन है उसको भी हम लोग यहाँ पर जीरो एलिमेंटल स्टेट में, इसलिए हम उसको जीरो लेंगे। सो यहाँ पर इसको सॉल्व कर लेंगे। फिर बहुत ही बेसिक आपको बताया मैंने कि आपको ये फॉर्मूला लगा लेना है, delta H minus T delta S naught less than zero, यहाँ से टी का कैलकुलेशन करेंगे तो बहुत आराम से आपको ये टेम्परेचर 935 केल्विन यहाँ से मिलता है। सो इसके अंदर आप देख सकते हैं कि बहुत बेसिक है। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि आपको रिएक्शन लिखना है और उसके साथ साथ आपको डेल्टा एस नॉट रिएक्शन का plus delta H naught reaction का कैलकुलेशन कर लेना है और उसके बाद बेसिक डेल्टा जी नॉट के फॉर्मूला में पुट करेंगे, वहां से टेम्परेचर का वैल्यू आएगा। सो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको बहुत अच्छे तरीके से ये सब समझ में आ गया होगा। अगर इस क्वेश्चन को मैं रेट करूं तो ये मीडियम टू थोड़ा सा मतलब स्लाइट डिफिकल्ट माना जाएगा, क्योंकि इसके अंदर आपको एक रिएक्शन की समझ होनी चाहिए और साथ ही साथ डेल्टा एच का कैलकुलेशन किस तरह से करते हो उसकी समझ होनी चाहिए। तो चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ चलते हैं। देखिए इसके अंदर जब आप बात करेंगे ना, ये क्वेश्चन बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है। आप, मैं चाहता हूं कि आप वीडियो को पॉज कर कर थोड़ा सा क्वेश्चन को रीड करें और उसके बाद इसको प्रोसीड करें कि आखिर इस क्वेश्चन को बनाना कैसे। देखिए मैं थोड़ा सा आपको समझाने की कोशिश करता हूं कि यहाँ पर क्या दिया हुआ है, एक तो रिएक्शन दिया हुआ है कि एक्स है, वाई है, जेड है, यहाँ पर उनका स्टेट मेंशन किया हुआ है। ये यहाँ पर एल एन पी जेड बटा पी फाइव, ये आपका मतलब यहाँ पर एल एन पी जेड बटा में पी फाइव, यहाँ पे कुछ आपको इस तरह का एक सिंबल दिया गया है। आगे चल के यही वैल्यू यहाँ बताता है कि जो के है वो कुछ नहीं है, के को हम लोग इस तरह से लिखते हैं पी जेड बटा पी फाइव, तो इसी को हम लोग के लिख रहे हैं। तो बेसिकली क्या है, ये ग्राफ ना एल एन के का है, के मतलब इक्विलिब्रियम कांस्टेंट का, और एक्स एक्सिस पे क्या है टेन टू दी पावर फोर बटा में टेम्परेचर केल्विन वाला यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। सो ग्राफ कुछ इस तरह से दिया हुआ है और इसके अंदर ये रिलेशन दिया हुआ है। अगर आप ध्यान से देखें तो आपको पता है कि यहाँ पर एल एन के का रिलेशन हमारे पास ऐसा एक रिलेशन आता है।
देखिए अगर हम यहाँ पे बात करें तो इस तरह का रिलेशन हम लोग पढ़े हैं ना, आर्हेनियस इक्वेशन के अंदर भी हमारे पास आता है और डेल्टा जी के अंदर भी आता है। देखिए delta G naught is equal to हम लोग पढ़ते हैं minus R T L N K, और डेल्टा जी नॉट को हम लोग लिख सकते हैं क्या, delta H naught minus T delta S naught. अब अगर हम इन दोनों इक्वेशंस को अगर बराबर करके सॉल्व करें तो minus R T L N K हो जाएगा। फिर यहां से आर टी से डिवाइड कर लेंगे तो यहां से आ जाएगा L N K is equal to क्या आ जाएगा, minus delta H naught by R, और इनटू में यहां पर आ जाएगा वन बाई टी, और यहां पर अगर सॉल्व करें तो आ जाएगा डेल्टा एस नॉट बटा में यह आ जाएगा आर। अब इसको अगर हम इस तरह से माने कि ये मेरा y है, ये मेरा m है, वन बाई टी हमारा x हो गया और यहाँ पर ये हो गया प्लस में c, तो इस तरह से हम इसको समझ सकते हैं कि ये हमारा पूरी तरह से एक इक्वेशन बन के आता है। अब थोड़ा सा इसके अंदर क्वेश्चन के अंदर डिफरेंस क्या है, देखिए जब हम थोड़ा सा इस क्वेश्चन के अंदर डिफरेंस देखेंगे तो जो आपके पास ये जो एक्सिस में है उसके स्केल में थोड़ा सा डिफरेंस है कि यहाँ जो स्केल है वो वन बाई टी का नहीं है, बेसिकली वो टेन का पावर फोर बाई टी का यहाँ पर स्केल यहाँ एक्स एक्सिस पे दिया हुआ है। सो, ये डिफरेंस है, कुछ नहीं करना, आपको पता y equal to M X plus C जो है एक स्ट्रेट लाइन होता है। स्ट्रेट लाइन का बहुत ही बेसिक कैलकुलेशन, स्लोप क्या है, इंटरसेप्ट क्या है, ये हम लोग को आता है। सो, हम लोग बहुत आराम से कैलकुलेशन करेंगे। तो देखिए सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो बोलता है कि स्टैंडर्ड इंथैल्पी का वैल्यू बताना है, मतलब डेल्टा एच नॉट का वैल्यू बताना है। सो आइए देखते हैं इस क्वेश्चन को किस तरह से सॉल्व करेंगे। देखिए सबसे पहले रिएक्शन ऐसा दिया हुआ है, डेल्टा जी नॉट मैंने आपको यहां तक बताया कि किस तरह से सॉल्व करना है। अब हमको यहां से सोचिए आप कि हमको ये वैल्यू चाहिए, कौन सा वैल्यू, क्योंकि यहां पर हमको डेल्टा एच नॉट चाहिए तो हमें ये स्लोप से निकालना होगा। तो ये जो वैल्यू है वो स्लोप का पार्ट है, तो स्लोप का पार्ट है तो स्लोप हम किसी भी स्ट्रेट लाइन का स्लोप कैसे निकालते हैं, हम लोग स्ट्रेट लाइन का स्लोप निकालते हैं y two minus y one बटा में x two minus x one. ये हम लोग को पता है कि कोई भी स्ट्रेट लाइन है तो उसका स्लोप हम लोग निकालते हैं। तो आइए देखिए स्लोप किस तरह से निकालिएगा। ग्राफ के अंदर आपके पास ये वैल्यू दिया हुआ है, ये आपका y2 हो गया, ये आपका y1 हो गया, ये आपका x, x2 हो गया, ये आपका x1 हो गया। वैल्यू पुट कर देंगे यहाँ से तो बहुत आराम से कैलकुलेशन हो जाएगा। ये कुछ नहीं, बहुत ही बेसिक mathematics का इस्तेमाल यहाँ पे किया जा रहा है। सो, आप देख सकते हैं minus delta H naught by R into यहाँ पर टेन का पावर माइनस फोर करेंगे, वो चूंकि स्केल उस तरह से मेंशन किया हुआ है, और ये y two minus y one बटा में x two minus x one value put करेंगे माइनस टू आएगा। अब ये वाला वैल्यू इधर ट्रांसफर होकर डेल्टा एच की वैल्यू यहाँ से निकाल लेंगे। बहुत आराम से, बहुत ईजी कैलकुलेशन है। जब आप इसको सॉल्व करेंगे किलो जूल के अंदर तो आपको इतना वैल्यू आ जाएगा, है ना। बहुत बेसिक है। देखिए माइनस डेल्टा एच नॉट बटा में आर इंटू टेन का पावर माइनस फोर और माइनस टू। आर का वैल्यू चूंकि यहाँ पर हमको जूल में निकालना है तो हम लोग पहले eight point three one four put कर देंगे और जो वैल्यू आएगी जूल में उसको फिर थाउजेंड से डिवाइड कर देंगे। तो इस तरह से हम लोग ये वाले क्वेश्चन को अप्रोच कर सकते हैं जिसके अंदर हम डेल्टा एच की वैल्यू को निकाल रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं इसी का, चूंकि ये पैराग्राफ क्वेश्चन है तो इसके अंदर आपके पास एक डेल्टा एस नॉट का वैल्यू भी कैलकुलेट करना है। अब देखिए डेल्टा एस नॉट वैल्यू की जब बात करेंगे तो आप देख सकते हैं कि ग्राफ में देखिए ये जो ग्राफ का पार्ट है ये, तो ये जो पार्ट है ना ये आपका सी का पार्ट है। मतलब अगर इस क्वेश्चन में ग्राफ का अगर वाई इंटरसेप्ट दे दिया होता तो बहुत आराम से वैल्यू यहाँ पुट करके निकाल लेते, पर चूंकि यहाँ पर इंटरसेप्ट लाइन का दिया नहीं है, देखिए यहाँ पर ये जो ग्राफ है आपका उसके अंदर ये पॉइंट मेंशन नहीं किया हुआ है कि ये ग्राफ कहाँ पे इसको इंटरसेक्ट कर रहा है, तो हमें कुछ नहीं करना है। देखिए हमको ये पता है कि y equal to M X plus C में अगर हमको c निकालना है, y पता है, m पता है, x पता है, तो c बहुत आराम से हम इक्वेशन से सॉल्व कर सकते हैं। तो यही चीज हम लोग वहां पे अप्लाई करेंगे। देखिए यहाँ पर आपके पास y का वैल्यू पुट कर दिए, स्लोप हम लोग माइनस टू अभी पिछले वाले क्वेश्चन में निकाले थे, यहाँ पर x का वैल्यू यहाँ से कैलकुलेट कर लिए, मतलब जो वैल्यू स्केल यहाँ मेंशन किया हुआ है, चूंकि टेम्परेचर क्वेश्चन बोला है थाउजेंड केल्विन पे हमको ये वैल्यू कैलकुलेट करना है, सो वैल्यू पुट करके यहाँ से c का वैल्यू बहुत आराम से निकाल सकते हैं। सो, ये जो दो क्वेश्चन था बहुत ही बेसिक, इसके अंदर mathematics मतलब स्ट्रेट लाइन को किस तरह से इस्तेमाल करते हैं, उसमें y equal to M X plus C क्या है, वहां से m और c के कैलकुलेशन को स्ट्रेट लाइन से सॉल्व करना है। सो, थोड़ा सा देखा जाए तो क्वेश्चन मीडियम रेंज का है और एक बहुत ही thermodynamics का वही सेम फॉर्मूला फिर से अप्लाई करना है। कौन सा वाला, डेल्टा जी नॉट बराबर यहाँ पर delta H naught minus T delta S naught. तो इस तरह से हम इन दो क्वेश्चंस को भी बहुत अच्छे तरीके से सॉल्व कर पाते हैं। सो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये दोनों क्वेश्चन बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। आइए फिर से हम लोग एक क्वेश्चन को यहाँ पर देखते हैं। ये क्वेश्चन बहुत ही इजी क्वेश्चन है, ग्राफ के ऊपर क्वेश्चन है, वैल्यू इस्तेमाल करना है, मतलब जो भी फॉर्मूला है डायरेक्टली अप्लाई कीजिए और आंसर तक पहुंच जाएंगे। देखिए इसके अंदर क्या दिया हुआ है, वन मोल गैस का दिया हुआ है, 900 केल्विन यहाँ पर टेम्परेचर है, दो रिवर्सिबल प्रोसेस है, यहाँ पर एक रिवर्सिबल प्रोसेस है जो यहाँ से यहाँ मेंशन किया हुआ है, दूसरा यहाँ से यहाँ मेंशन किया हुआ है। बोलता है कि पहला प्रोसेस कराते हैं, फिर नेक्स्ट हम लोग सेकंड प्रोसेस कराते हैं। उसके बाद बोलता है work done by the gas in two process are same. इसका मतलब कि जो प्रोसेस मतलब work done in first is equal to work done in second. बोलता है L N V three by V two बताना है। तो बहुत ही ईजी है, देखिए आप आइए समझते हैं इसको। ये क्या है, एंट्रोपी। अब जरा ध्यान से देखिए कि ये जो प्रोसेस है, इस प्रोसेस के अंदर एंट्रोपी जो है कांस्टेंट है। इसका क्या मतलब होता है, जब एंट्रोपी कांस्टेंट होता है तो हम उस प्रोसेस को बोलते हैं कि वो रिवर्सिबल एडियाबेटिक प्रोसेस है।
रिवर्सिबल एडियाबेटिक प्रोसेस है। क्योंकि reversible adiabatic process is a type of isentropic process. Isentropic का मतलब क्या है? कोई ऐसा प्रोसेस जिसमें एंट्रोपी कांस्टेंट होती हो। तो हम लोग इस प्रोसेस को बोलते हैं कि एंट्रोपी कांस्टेंट है और इसलिए हम लोग आइसेंट्रोपिक प्रोसेस बोलते हैं। और इस प्रोसेस के अंदर चूंकि ये प्रोसेस रिवर्सिबल एडियाबेटिक प्रोसेस की तरह यहाँ पर हम लोग मानते हैं। फिर आप देख सकते हैं कि इस प्रोसेस जो सेकंड प्रोसेस है उसमें इंटरनल एनर्जी कांस्टेंट है। अब आइडियल गैस में आपको बहुत आराम से पता है कि delta U is equal to N C V delta T लिखते हैं, और अगर डेल्टा टी अगर जीरो है तो डेल्टा यू भी जीरो हो जाएगा। इसका मतलब कि इंटरनल एनर्जी कांस्टेंट होगा जब टेम्परेचर भी कांस्टेंट हो। इसका मतलब क्या कि ये जो प्रोसेस है प्रोसेस वन, प्रोसेस वन जो है वो आपका कौन सा प्रोसेस है? एडियाबेटिक प्रोसेस। और जो प्रोसेस टू है वो आपका आइसोथर्मल प्रोसेस है। सो, हम लोग इन दोनों प्रोसेस को पहले आइडेंटिफाई किए, फिर दोनों का हमारे पास फॉर्मूला है, डायरेक्टली अप्लाई करेंगे और आंसर तक पहुंच जाएंगे। देखिए हमको निकालना क्या है इसमें, सबसे पहले तो देखिए यहाँ पे पता क्या करना है। देखिए ये जो क्वेश्चन यहाँ पर देता है वर्क डन इस तरह से है, तो हमको L N V three by V two निकालना है। वी थ्री यहाँ पे मेंशन किया हुआ है, वी टू यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। अब आइए देखते हैं जरा सा, यहाँ पर क्वेश्चन के अंदर हीट कैपेसिटी जो है वो फाइव बाई टू आर दिया हुआ है। तो सबसे पहले हम लोग पहले वाले प्रोसेस में डेल्टा यू निकालेंगे, N C V delta T. C V का वैल्यू क्वेश्चन में दिया है, डेल्टा टी का वैल्यू हम लोग वहां से देखें, चूंकि यहाँ पर क्या दिया हुआ है डेल्टा यू मतलब you to और you one mention किया हुआ है। अगर आप देखेंगे यहाँ पर तो यहाँ पर देखिए इसका इंटरनल एनर्जी टेम्परेचर टी वन पे इतना दिया हुआ है, टी टू पे इतना दिया हुआ है, तो इस तरह से हम कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ पर जो वैल्यू आ गया आपका वो हम लोग माइनस करेंगे, माइनस एटीन हंड्रेड आर हो गया, और यहाँ से हम डेल्टा टी यहाँ से वैल्यू निकाल लेते हैं। तो डेल्टा टी का वैल्यू निकालेंगे अगर तो वो माइनस सेवन ट्वेंटी आ गया इस तरह से। और चूंकि टी वन यहाँ क्वेश्चन में दिया हुआ है कितना नाइन हंड्रेड केल्विन, तो उस तरह से हम टी टू की वैल्यू यहाँ पर निकाल लेंगे, तो जो कि आ जाएगा कितना 180 केल्विन। अब ये टेम्परेचर का जरूरत क्यों है? देखिए चूंकि हमको ये पता है कि जब हम आइसोथर्मल प्रोसेस की बात करते हैं तो आइसोथर्मल प्रोसेस, चूंकि ये प्रोसेस आइसोथर्मल है, तो आइसोथर्मल का मतलब क्या कि जो यहाँ टेम्परेचर है वही टेम्परेचर यहाँ भी रहा होगा। तो अगर ये टेम्परेचर, ये टी टू टेम्परेचर है, टी टू मतलब 180 डिग्री, तो हम लोग 180 केल्विन है, तो वो टेम्परेचर हम लोग सेकेंड वाले के लिए इस्तेमाल करेंगे। सो हम लोग सेकेंड में लिख सकते हैं वर्क डन निकालना है minus N R T T कौन सा वाला? T2 वाला, L N V three by V two. और यहाँ से चूंकि दोनों का वर्क बराबर है और वर्क कितने के बराबर होगा, delta U is equal to Q plus W, चूंकि वो रिवर्सिबल एडियाबेटिक है तो Q जीरो हो गया, सो W और डेल्टा U बराबर हो गया। इस तरह से हम यहाँ पे Q प्लस W है, तो यहाँ से W और डेल्टा U यहाँ पर बराबर हो जाएगा। तो उस तरह से दोनों वैल्यू को पुट करेंगे, चूंकि इक्वेशन किस तरह से था, वर्क फर्स्ट वाले में is equal to work second वाले में, तो दोनों को हम लोग इक्वल करके वहां से बहुत आराम से कैलकुलेशन कर सकते हैं। देखिए तो हम लोग को पहले का वर्क पता है, सेकंड वाले में हम लोग आइसोथर्मल का formula minus N R T L N V two by V one लगा देंगे, वहां से ये वैल्यू बहुत आराम से कैलकुलेट कर सकते हैं। तो इसके अंदर ये बहुत ही बेसिक क्वेश्चन था जिसमें हमको आइसोथ मतलब आइसोथर्मल प्रोसेस और एडियाबेटिक प्रोसेस में बेसिक फॉर्मूला हमें पता होना चाहिए। बस इस क्वेश्चन का जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट था वो ये था कि अगर किसी प्रोसेस में एंट्रोपी कांस्टेंट है तो उस प्रोसेस को हम लोग एडियाबेटिक रिवर्सिबल प्रोसेस मानते हैं। तो हमें बस ये एक कंसेप्चुअल पार्ट है जो हमें पता होना चाहिए। तो चलिए मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये क्वेश्चन भी बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अभी हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ मूव करते हैं। देखिए ये जो क्वेश्चन है वो बेसिक जो है, आप अगर देखेंगे तो thermochemistry के अंदर, thermochemistry के अंदर एक टॉपिक आता है जिसको हम लोग इंथैल्पी ऑफ कंबशन बोलते हैं, इंथैल्पी ऑफ कंबशन। और इस इंथैल्पी ऑफ कंबशन के अंदर हम लोग एक कंसेप्ट इस्तेमाल करते हैं जिसको हम लोग बॉम्ब कैलोरीमीटर बोलते हैं। बॉम्ब कैलोरी, कैलोरी, हाँ, बॉम्ब कैलोरीमीटर। अब देखिए कंसेप्ट आपको समझना क्या है कि जो बॉम्ब कैलोरीमीटर होता है उसके अंदर जो हीट का कैलकुलेशन होता है वो हीट आपका कांस्टेंट वॉल्यूम पे कैलकुलेट होता है, क्योंकि बॉम्ब कैलोरीमीटर में हम लोग वॉल्यूम को फिक्स रखते हैं। जब वॉल्यूम फिक्स हो जाता है तो heat at constant volume is called delta U, आपको ये पता है। और heat at constant pressure is called delta H. ये दो इंफॉर्मेशन हम लोग को आ, मतलब यहाँ thermodynamics में पता होता है। तो हम लोग को ये कंसेप्ट ही यहाँ पे लगाना है कि जो Q at constant V है वो आपका डेल्टा U के बराबर है। सो आइए अब इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते हैं। इसके अंदर दो कंसेप्ट हम लोग इस्तेमाल करेंगे। पहला कंसेप्ट है कि Q at constant V is equal to delta U, और जो सेकंड कंसेप्ट है किसी रिएक्शन के लिए जब हम डेल्टा H लिखते हैं तो वो delta H reaction is equal to delta U reaction plus delta N G R T लिखते हैं। सो ये फॉर्मूला हम लोग इस्तेमाल करेंगे। सो देखिए किस तरह से क्वेश्चन को अप्रोच करना है। तो क्वेश्चन के अंदर मरकरी को हम लोग यहाँ पर कंबशन करा रहे हैं, तो हमको यहाँ पर ये चीज एच जी ओ का यहाँ पे फॉर्मेशन हो रहा है। सो अब हम लोग कैलकुलेशन पे आते हैं। देखिए क्वेश्चन के अंदर क्या बोलता है कि बॉम्ब कैलोरीमीटर का जो हीट कैपेसिटी, हीट कैपेसिटी मतलब सी का वैल्यू यहाँ पर क्वेश्चन में दिया हुआ है ट्वेंटी है।
टेम्परेचर का जो इंक्रीज हो रहा है, मतलब ये आपका टेम्परेचर 298 था, भर के यहाँ से 312.8 चला गया। सो इसका मतलब कि ये डेल्टा टी का वैल्यू यहाँ पर क्वेश्चन में आ गया, तो ये सी है, ये आपका डेल्टा टी है। अब देखिए यहाँ से चूंकि अगर हम Q की वैल्यू निकाले तो हम लोग जानते हैं Q बराबर C डेल्टा T, और ये जो हमारा वैल्यू है Q का, ये कांस्टेंट वॉल्यूम पे भी, मतलब कांस्टेंट वॉल्यूम पे Q आता है। सो सबसे पहले डेल्टा U का वैल्यू निकल गया, क्यों? क्योंकि डेल्टा U और Q एट कांस्टेंट V दोनों बराबर है। सो इसी को हम लोग इस तरह से यहाँ पर कर सकते हैं कि जो Q एट कांस्टेंट V है उसी को हम डेल्टा U बोलेंगे। सो इस तरह से हम लिख सकते हैं C और यहाँ डेल्टा T, ये वैल्यू यहाँ पे। अब इसमें आप नोट करेंगे तो यहाँ एक माइनस वैल्यू भी इंक्लूड किया हुआ है, देखिए ध्यान से इसके कैलकुलेशन के अंदर अगर आप देखेंगे तो यहाँ एक माइनस है। माइनस क्यों है? क्योंकि हीट यहाँ पे रिलीज हो रहा है। जब हम किसी चीज को अगर कंबशन कराते हैं तो हीट वहां रिलीज होता है, और heat released by the system को हम लोग निगेटिव लेते हैं। ऐसा हम लोग thermodynamics में, हम लोग साइन कन्वेंशन में पढ़ते हैं। अब आइए फॉर्मूला लगाते हैं, delta H equal to delta U plus delta N G R T. So इसके अंदर अब हम क्या करेंगे, डेल्टा यू का वैल्यू पुट कर देंगे, रिएक्शन में डेल्टा एन जी निकालेंगे। देखिए ये चूंकि सॉलिड है, ये आपका यहाँ पर गैस और ये वाला भी आपका गैस है। सो डेल्टा एन जी का वैल्यू कितना है, माइनस थ्री है। आर के वैल्यू पुट कर देंगे और यहाँ पर चूंकि किलो जूल में है तो इस तरह से कैलकुलेशन करने के लिए यहाँ पे थाउजेंड से डिवाइड करेंगे। सो ये वैल्यू आपका इतना आ गया। अब क्वेश्चन के इंपॉर्टेंट पार्ट पे आते हैं। सो हम लोग को डेल्टा यू मिल गया, क्वेश्चन यहाँ पर डेल्टा एच हो गया। अब हमको क्वेश्चन में सॉल्व क्या करना है, देखिए क्वेश्चन के अंदर हमको निकालना क्या है, हमको निकालना है यहाँ पर इंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन ऑफ यहाँ पर एच जी ओ निकालना है, जिसका वैल्यू यहाँ पर एक्स दिया हुआ है। तो enthalpy of formation of H G O निकालना है जिसका वैल्यू एक्स है। तो अब हमको ये भी पता है, देखिए किसी रिएक्शन के लिए, किसी रिएक्शन के लिए जब हम डेल्टा एच लिखते हैं तो हमको पता है ना, इस तरह से लिखते हैं डेल्टा एच नॉट फॉर्मेशन सारे प्रोडक्ट का माइनस डेल्टा एच फॉर्मेशन सारे रिएक्टेंट्स का, हम लोग यहाँ समेशन वगैरह कर देते हैं। तो अब यही सेम चीज यहाँ पे अप्लाई करना है। देखिए यहाँ पे डेल्टा एच हम लोग को पता है, तो इस रिएक्शन में क्या करेंगे, इसका फॉर्मेशन इंटू टू कर लेंगे और इसका फॉर्मेशन इंटू टू और प्लस में इसका फॉर्मेशन, जो इंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन है। तो यहाँ देखिए ध्यान से two into delta H formation of H G O और माइनस में two into delta H formation of H G gas. अब इसमें एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट ये है कि ऑक्सीजन तो एलिमेंटल स्टेट है, तो इसका डेल्टा एच फॉर्मेशन तो हम लोग जीरो ले लेते हैं, बट ध्यान से देखिए ये भी एलिमेंटल स्टेट है, बट ये मरकरी का गैस फॉर्म है और मरकरी का जो लिक्विड फॉर्म होता है वो मेरा एलिमेंटल स्टेट मतलब थर्मोडायनेमिक रेफरेंस स्टेट माना जाता है। इसलिए क्वेश्चन के अंदर इसका फॉर्मेशन आपको क्वेश्चन के अंदर दिया हुआ है और इसका फॉर्मेशन हमको निकालना है। तो इस तरह से हम यहाँ पे वैल्यू पुट कर देंगे, डेल्टा एच की वैल्यू इतनी आ गई, उसके बाद यहाँ पे टू एक्स माइनस में इस तरह से लगाएंगे, एक्स का वैल्यू कैलकुलेट करेंगे। सो बेसिक कैलकुलेशन यहाँ पे हम लोग को यूज करना है। सो ये क्वेश्चन मैं मानता हूँ कि काफ़ी मतलब आ, काफ़ी कंसेप्चुअल भी है, कैलकुलेटिव भी है और थोड़ा डिफिकल्ट साइड है। तो इसके अंदर आपको डेल्टा यू निकालना है, डेल्टा एच निकालना है और फिर रिएक्शन के डेल्टा एच को इस्तेमाल करके फॉर्मेशन से रिलेट करना है। तो ये काफ़ी बेहतरीन क्वेश्चन है और मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये क्वेश्चन बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो अभी हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि हमारे इस सेशन का लास्ट क्वेश्चन होगा उस पर मूव करते हैं। सो देखिए ये एक बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन है, मतलब हम लोग अगर इरिवर्सिबल प्रोसेस पढ़ते हैं तो इरिवर्सिबल प्रोसेस में किस तरह से कैलकुलेशन करते हैं वर्क का, फिर उस तरह से इंट्रोपी का कैलकुलेशन किस तरह से करते हैं, ये हम लोग इसके अंदर जानने की कोशिश करेंगे। देखिए इसके अंदर दो चीज़ हमें पता होना चाहिए कि पहले तो W एक्सटर्नल, मतलब हम लोग अगर यहाँ पर अगर हम लोग यहाँ पर इस तरह से लिखे W इरिवर्सिबल, तो हम लोग लिखते हैं minus P external into delta V, एक कंसेप्ट ये हो जाता है। दूसरा जो फॉर्मूला है वो हमें पता होना चाहिए delta S surrounding equal to minus Q system बटा में टी। अब हमको ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज हो गया कि हमको रिवर्सिबल का वर्क पता होना चाहिए और सिस्टम का क्यू कैसे निकालना है उसको रिलेट करके हम एंट्रोपी चेंज ऑफ सराउंडिंग निकालेंगे। आइए देखते हैं क्या दिया हुआ है। सबसे पहला चीज है गैस का मोल कितना है, मोल वन दिया हुआ है, आइडियल गैस है, यहाँ पर 300 केल्विन, तो ये इसका टेम्परेचर हो गया। इसके अंदर यहाँ पर सराउंडिंग के साथ बोलता है एक्सपेंड करता है आइसोथर्मली, आइसोथर्मली मतलब कि डेल्टा टी जीरो हो गया। यहाँ पर एक यहाँ पर आपका वॉल्यूम दिया हुआ है, वॉल्यूम का चेंज दिया हुआ है, कांस्टेंट प्रेशर कितना है, थ्री है यहाँ पे। तो इस तरह से हम सॉल्व करते हैं इसको। देखिए यहाँ पर थोड़ा सा आप अगर देखेंगे तो ये जो वैल्यू है, ये वैल्यू यहाँ पर वन है, ये वन लीटर है। अब इस वन लीटर, अब देखिए ध्यान से कि यहाँ पर वॉल्यूम का चेंज एक से दो लीटर हो रहा है और उस तरह से प्रेशर जो है वो कांस्टेंट है। तो आप जानते ही हैं कि कोई इरिवर्सिबल प्रोसेस में हम इस तरह से बात करते हैं कि जो गैस है सिस्टम में एक्सपेंड कर रहा है अगेंस्ट कांस्टेंट प्रेशर, तो इस तरह से जो एक्सटर्नल प्रेशर है वो आपका थ्री हो गया। तो हम लोग लिखते हैं minus three into two minus one, तो इस तरह से हमको माइनस थ्री एटीएम लीटर में ये वैल्यू आ गई। अब एटीएम लीटर के वैल्यू को कन्वर्ट करते हैं तो हम लोग यहाँ पर देखिए क्वेश्चन के अंदर मेंशन किया हुआ है कि one litre ATM is equal to one zero one point three joule लेना है। तो इस वैल्यू को यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे, बहुत आराम से ये वैल्यू निकल जाता है। चूंकि आइसोथर्मल प्रोसेस है तो हम लोग जानते हैं कि delta U is equal to क्या, N C V M delta T. तो यहाँ से डेल्टा टी चूंकि जीरो है तो डेल्टा यू का वैल्यू जीरो हो जाएगा, ये लिख देंगे। और फर्स्ट लॉ से हम जानते हैं Q plus W is equal to delta U. तो यहाँ से वैल्यू पुट करेंगे, डेल्टा यू जीरो है और यहाँ से अगर हम निकालें तो ये Q सिस्टम हो गया is equal to minus W, और यहाँ पे W का वैल्यू यहाँ पता है तो वैल्यू हम पुट कर देंगे यहाँ से। और जब Q सिस्टम निकल जाएगा तो Q सिस्टम को हम लोग यहाँ पे रिलेट करके ये फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। कौन सा formula, delta S surrounding is equal to minus Q system बटा में T। और देखिए Q सिस्टम निकल चुका है, क्यू सिस्टम, चूंकि डब्ल्यू पता है, क्यू सिस्टम आ जाएगा, वहां से फॉर्मूला लगा के बहुत आराम से कैलकुलेशन कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चन के अंदर अगर आप देखेंगे तो आपको दो चीज़ बहुत अच्छे से पता होना चाहिए। पहला चीज़ ये है कि इरिवर्सिबल प्रोसेस में हम वर्क निकालते कैसे हैं, और सेकंड चीज़ ये है कि जो डेल्टा एस सराउंडिंग है हम उसको किस तरह से कैलकुलेट करते हैं, तो जो कि माइनस क्यू सिस्टम बटा में टी से होता है। सो, इस तरह से हमारा जो ये डिस्कशन है बहुत अच्छे तरीके से कंक्लूड होता है। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको अच्छे तरीके से एक एक कंसेप्ट बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। So thank you guys.